हैड बेटर, इसका अर्थ है ज़्यादा ठीक रहेगा, बेहतर होगा या फिर अच्छा होगा। जैसे अब उसका मीटिंग में जाना ज़्यादा ठीक रहेगा। He had better go in meeting. तुम्हारा उससे बात करना ज़्यादा ठीक रहेगा। You had better talk to him. तुम्हारा प्रिंसिपल साहब की अनुमति लेकर क्लास में बैठना ज़्यादा ठीक रहेगा। You had better sit in the class with the permission of the principal. उसके सालगिरह पर तुम्हारा जाना ज़्यादा ठीक रहेगा। You had better go on his anniversary. Do and does, इसका यूज़ कब और कैसे होता है? सबसे पहले थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट्स जैसे ही, she, it के साथ हमेशा डज का यूज़ होता है। बाकी सभी सब्जेक्ट्स के साथ जैसे आई, यू, वी, दे के साथ हमेशा डू का यूज़ होता है। प्लूरल नाउन जो कि दो या फिर दो से अधिक व्यक्ति, वस्तु या फिर स्थान का नाम जहाँ पर आता है वहाँ पे हम डू का यूज़ करते हैं। यहाँ पर दोनों ही पॉजिटिव एंड नेगेटिव एफर्मेशंस का यूज़ होता है। जैसे आरिफ सच नहीं बोलता है, Arif does not speak the truth. मुझे आपका व्यवहार पसंद नहीं आता है, I do not like your behaviour. तुम्हें मेरी मदद की ज़रूरत नहीं होती है। वो धूम्रपान नहीं करता है, he does not smoke. वह रिश्वत नहीं लेते हैं, they do not take a bribe. वो अमरूद पसंद नहीं करता है, he doesn't like guava. मैं बिस्तर पर नहीं सोता हूँ, I do not sleep on a bed. Going to, इसका अर्थ है जा रहा है, जा रही है या फिर जा रहे हैं, यानी कोई भी काम को बस करने ही जा रहे हैं। जैसे मैं स्कूल जा रहा हूँ, I am going to school. तुम सोने जा रहे हो, you are going to sleep. मैं पत्र डालने जा रहा हूँ, I am going to drop the letter. क्या तुम मेरे घर जा रहे हो, are you going to my home. Use of did, इसका मतलब होता है पास्ट में किसी भी या फिर कोई भी काम को किया या नहीं किया, तब हम डिड का यूज़ करते हैं। एग्जाम्पल लेते हैं, I did not see him yesterday, मैंने उसे कल नहीं देखा। I did not sell my house, मैंने अपना घर नहीं बेचा। Did you select him, तुमने उसे चुन लिया। I did not select him, मैंने उसे नहीं चुना। Did you go to Chennai yesterday, क्या तुम कल चेन्नई गए थे? अगला है गेट अप, यानी उठना या फिर उठाना। To wake up और टू स्टैंड अप। जैसे हे राहुल जाग जाओ, हमें जाना होगा। Hey Rahul wake up, we got to go. आप यहाँ क्यों बैठे हैं, खड़े हो जाइए। Why are you sitting here, stand up और गेट अप। नेक्स्ट है get in, means to enter in a vehicle. किसी वाहन जैसे ट्रेन, बस, प्लेन आदि में चढ़ना या फिर घुसना। जैसे जिस वक्त आपने मुझे कॉल की मैं कार में बैठ रहा था। The moment you called me up I was getting in the car.
राहुल बस में नहीं चढ़ा। Rahul did not get in the bus.